नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डेली सुबह छः बजे हम आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करा रहे हैं, तो पिछली डेट की करंट अफेयर साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे 28 मई 2020 की करंट अफेयर पर आधारित कुल 9 प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि स्वामी रामदेव की पतंजलि ई कॉमर्स में अपने ऐप डैश के माध्यम से औसत 10,000 दैनिक लेन देन के साथ शुरू हुई है। तो चार ऑप्शन है, आपका ऑर्डर मी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऑर्डर मी ध्यान रखिएगा, स्वामी रामदेव की जो पतंजलि ई कॉमर्स ऐप है उसका जो है वो नाम है, जिसके माध्यम से 10,000 दैनिक लेन देन के साथ जो है इसे शुरू किया गया है। और ऐप का जो नाम है वो पवित्र ध्वनि और भारतीय धर्मों में एक आध्यात्मिक प्रतीक है ओम, ओ फॉर ऑर्डर और एम फॉर मी, इस आधार पर जो है वो ऑर्डर मी जो है वो रखा गया है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न दूसरा कि इथियोपिया द्वारा किस नदी पर एक मेगा जल विद्युत परियोजना का निर्माण जो है वो किया जा रहा है, जिसने नदी के अनुप्रवाह में स्थित देशों या जैसे कि मिस्र और इथोपिया के मध्य जो है वो जल युद्ध की संभावना जो है उसको बढ़ा दिया है। तो आपका नील नदी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अफ्रीका की सबसे लंबी नदी है नील नदी। इसके जल बंटवारे को लेकर जो अफ्रीका महाद्वीप है उसके कई देशों के मध्य एक दशक से आप कह सकते हैं विवाद चल रहा है, उसी के संबंध में यहाँ पर जो है वो पूछा गया है। अगला देखते हैं प्रश्न तीसरा कि भारतीय सेना में अफसर और महिला शांतिदूत उत्तराखंड की किस मेजर को संयुक्त राष्ट्र यूएन सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो चार ऑप्शन है, आपका सुमन गवनी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। पहली बार ऐसा हुआ है जब किसी भारतीय शांति रक्षक को इस अवार्ड से सम्मानित जो है वो किया गया है। तो नाम ध्यान रखिएगा, सुवन सुमन गवनी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न चार है कि विश्व इस्पात संघ ने वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट जो है वो जारी की है और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रूड स्टील में कितने प्रतिशत की गिरावट जो है वो आई है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो बात करें उत्तर की, पैंसठ प्रतिशत आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए अप्रैल 2020 की बात करें तो उसमें इस्पात उत्पादन तीन दशमलव एक तीन मिलियन टन जो है वो था और अप्रैल 2019 में बात करें तो नौ दशमलव जीरो दो मिलियन टन जो है वो था। तो इस आधार पर 65 परसेंट जो है इसमें बताया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं पांचवा कि मई 2020 में अतिरिक्त निदेशक के रूप में जियो प्लेटफॉर्म के बोर्ड में कौन जो है वो शामिल हुआ है।
तो चार ऑप्शन है, बात करें उत्तर की तो आपका अनंत अंबानी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी के सबसे छोटे बेटे हैं अनंत अंबानी। इनको अतिरिक्त निदेशक के रूप में जो जियो प्लेटफॉर्म है उसके बोर्ड में जो है वो शामिल किया गया है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न छः की तरफ कि हाल ही में किस देश ने कहा है कि वह कोरोना वायरस जो वैश्विक महामारी है उससे निपटने के लिए पाकिस्तान के जो प्रयास हैं उनमें मदद के लिए उसे 60 लाख डॉलर जो है वो देगा। तो चार ऑप्शन है, आपका अमेरिका जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो 60 लाख डॉलर की सहायता राशि प्रदान करने की जो घोषणा है वो जो है वो की गई है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न सात की तरफ कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने ओपन स्काई जो संधि है उससे अलग होने की चेतावनी जो है वो दी है। तो बात करें उत्तर की, सही हो जाएगा आपका option number D America. Open sky संधि है इसकी बात करें तो ये संधि जो सदस्य देश हैं उनको एक दूसरे देश की जो सीमा है उसमें जो सैन्य गतिविधियां हैं उसकी जांच के लिए निगरानी जो उड़ानें हैं उनकी अनुमति जो है वो प्रदान करता है। और निगरानी उड़ान शुरू करने से पहले एक निर्धारित अवधि भी इसमें है, इसके पहले संबंधित जो देश है उसको इसकी सूचना देना भी जो है वो अनिवार्य होता है। तो ये आपका ओपन स्काई संधि जो है वो होता है। इसको लाया किस लिए गया था? तो उद्देश्य था जो सदस्य देश हैं उनके बीच विश्वास जो है उसको बढ़ाना और परस्पर सहयोग से जो अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता है उसको मजबूती जो है वो प्रदान करना। अगला प्रश्न है कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये जो है वो 20 मई को जो है वो मनाया जाता है। और 17 देशों के जो प्रतिनिधि हैं उनके द्वारा 20 मई 1875 को मीटर कन्वेंशन के हस्ताक्षर की स्मृति में इसे जो है वो मनाया जाता है। इस बार की थीम की बात करें विश्व मौसम विज्ञान दिवस की, तो वैश्विक व्यापार के लिए माप, ये जो है इस बार की थीम जो है वो रही है। ये करंट अफेयर थोड़ा सा आपकी पहले की है, परंतु थीम जो है वो यहाँ पर कवर करनी थी, इसलिए मैंने इसे यहाँ पर भी जो है वो शामिल कर दिया है। तो वैश्विक व्यापार के लिए माप, ये जो है वो थीम ध्यान में रखिएगा। बढ़ते हैं अपने लास्ट प्रश्न की तरफ, नवा, कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने कोरोना के कारण देश में लगे आपातकाल को समाप्त करने का निर्देश जो है वो दिया है। तो चार ऑप्शन है, सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जापान जो है, जापान के जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है शिंजो आबे। तो शिंजो आबे जो हैं इन्होंने जो है वो जो आपातकालीन है इसको जो है वो समाप्त करने का निर्देश दिया है, जो कि कोरोना के कारण जो है वो लगाया गया था।
इसी के साथ हमारी Current Affairs समाप्त होती हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न ये है कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है वो कौन सा है? चार ऑप्शन है, शौर्य चक्र, परमवीर चक्र, भारत रत्न या इनमें से कोई नहीं। तो ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। तो वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा कि इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं कल की Current Affairs के सही उत्तर की, तो कैंसर जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसी के साथ हमारी आज की Current Affairs समाप्त होती है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा। डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.